नाउ स्टूडेंट्स देखिए ये class10 इलेक्ट्रिसिटी का डाउट है। इसमें आपको बोला गया है current of 0.1 ampere flows through 25 ohm resistor. अब देखिए बच्चों, मैं आपको बताता हूँ क्या चल रहा है, ये क्वेश्चन क्यों आपको परेशान कर रहा है। सबसे पहले आप ये समझिए जरा कि अगर आपको कोई वायर दिया हुआ है ना, देखो अभी रुक जाओ, इस क्वेश्चन को अभी मत करो, पहले मैं आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ। देखिए मान लीजिए एक वायर इस तरीके से आपको दे दिया गया है, ठीक। अब देखिए ये वायर है, ठीक। अब वायर का रेजिस्टेंस हम लोग class10 में नेग्लिजिबल मानते हैं वायर का। मान लो कॉपर की कोई वायर होगी, जब तक रजिस्टर वहाँ पे ना लगाओ, यानी कि रेजिस्टेंस वहाँ ना लगाओ, तब तक पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा। मतलब समझो, जैसे कि ये देखिए जरा, यहाँ अगर कोई रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक। अब सुनिए, यहाँ से कोई करंट आ रही है, ठीक है। चलो मैं आपको वैल्यूज के साथ समझाता हूँ। मान लो ये 2 ओम का रेजिस्टेंस है और ये 3 एम्पियर की करंट आ रही है, तो ध्यान से जरा समझिएगा। सबसे पहले देखो, जैसे ये वायर जा रहा है, ठीक है, तो ये वाले पॉइंट का जितना पोटेंशियल होगा उतना ही ये वाले पॉइंट का होगा, उतना ही ये वाले पॉइंट का होगा, ठीक। मतलब समझो उतना ही ये वाले पॉइंट का होगा, क्योंकि अभी कोई रजिस्टर नहीं आ रहा है। जब रजिस्टर आएगा तभी तो V is equal to I R से पोटेंशियल ड्रॉप होगा वहाँ पर कुछ ना कुछ। समझिए जरा, जैसे कि ये वाले पॉइंट का कुछ ना कुछ पोटेंशियल है, मान लो कितना पोटेंशियल है वी, ठीक। इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना है वी, इस पॉइंट को मैंने ए बोला तो इसका पोटेंशियल वी है, इस पॉइंट को मैंने बी बोला तो इसका पोटेंशियल भी कितना है, उतना ही है। अभी कोई पोटेंशियल ड्रॉप नहीं हो रहा है, जितना पोटेंशियल इसका है उतना ही इसका है, उतना ही पॉइंट सी का है, मतलब हर एक पॉइंट का यहाँ पोटेंशियल सेम है। डी का भी उतना ही, इसका भी वी है, डी पॉइंट का भी वी। क्यों? क्योंकि अभी कोई रेजिस्टेंस नहीं आया। जैसे ही रेजिस्टेंस आएगा तुरंत यहाँ पे एक पोटेंशियल ड्रॉप होगा। मतलब समझो इस रजिस्टर के अक्रॉस कितना पोटेंशियल ड्रॉप होगा, V is equal to, या आप बोल सकते हो इस पोटेंशियल, इस, इस रजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, ऐसे समझ लो, class10 के स्टूडेंट हो आप, ठीक है। तो आई इंटू आर, आई कितना है 3 इंटू आर कितना, भाई यही करंट तो यहाँ से आ रही ना, 3 इंटू 2, तो 6 वोल्ट का यहाँ पर ड्रॉप होगा, करेक्ट। कितना, 6 वोल्ट का यहाँ पर ड्रॉप होगा, समझिएगा जरा। यानी कि अब इस रजिस्टर को क्रॉस करने के बाद, इस रजिस्टर को क्रॉस करने के बाद जो पॉइंट यहाँ मिलेगा ना आपको, ठीक है ना, यहाँ जो मिलेगा या यहाँ जो मिलेगा, अब इन सब का पोटेंशियल कितना होगा, वी नहीं होगा, क्योंकि इसका वी था, इसका V, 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 यहाँ तक वी है। अब यहाँ पे ड्रॉप हो गया 6 का, तो यहाँ कितना बचेगा, वी माइनस सिक्स बचेगा। ये चीज है, ये चीज है। अब मेरी बात ध्यान से सुनोगे क्या आप? सुनो, एक बात बताओ, यही चीज यहाँ पे चल रही इस सर्किट में, देखिएगा जरा ध्यान सुनिए। अगर मैं इस पॉइंट को कुछ नाम दे दूँ, लेट अस से एम, तो जितना पोटेंशियल इस पॉइंट का है उतना ही इस पॉइंट का होगा, एन पॉइंट का उतना ही, क्योंकि अभी कोई रजिस्टर नहीं आ रहा है, उतना ही इस पॉइंट का होगा, उतना ही इस पॉइंट का होगा, उतना ही इस पॉइंट का होगा, उतना ही इस पॉइंट का होगा। तो मैं आपको ये बस बताना चाहता हूँ कि ये वाला पॉइंट और ये वाला, जरा फोकस करिएगा, ये वाला पॉइंट और ये वाला देखने में अलग-अलग पोजीशन पे हैं, ये अलग-अलग पोजीशन पे नहीं, ये एक ही पोजीशन पे, ये एक ही पोजीशन पे, ठीक है। मतलब समझो, पता है ये वाले, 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 सब पॉइंट का पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा। तो सबसे पहले आप ये वाली जो वायर आ रही और ये वाली जो वायर आ रही, इसको एक सिंगल पॉइंट पे कनेक्ट करो। फिर से सुनो बच्चों ध्यान से, ये वाली जो वायर आ रही है, ये वाली, ये वाली जो आ रही है और ये वाली, इन दोनों को लाके एक सिंगल पॉइंट पे ऐसे कनेक्ट करो। यानी कि इस सर्किट को पहले थोड़ा सा ठीक से बनाओ। अब ठीक से आप बनाओगे तो देखो कैसे आप बनाओगे, समझो जरा, इसमें थोड़ा करेक्शन करिए। देखिए मैं सर्किट को बनाता हूँ आपके सामने तो आपको अच्छा लगेगा। देखिए क्या मैं इस बात को यहाँ से हटा दूँ, आप लोग देखो ये आपको नोट करना हो तो नोट कर लो। अब देखो जरा इसी चीज़ को मैं बना रहा हूँ, है ना, समझना। ये वी वोल्ट का सेल लगा हुआ है तो मैंने लगा दिया भाई, क्या दिक्कत है बताओ। ठीक, ये वी वोल्ट का मैंने सेल लगा दिया। अब देखो यहाँ से ये वायर आई है इस तरीके से, तो आप लोग इसको बना लीजिए इस तरीके से। देखिए ये कितना है, 80 ओम, ठीक है, बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, समझ लीजिए। हम्म, अब देखिए, चलो मैं यहाँ पे पॉइंट के नाम दे दे रहा हूँ ताकि आपको इजी हो जाए। यहाँ पे पॉइंट ए मैंने इसको बोला, ठीक है, देखते जाना, वहीं से देख के बना रहा हूँ। ऐसे करके आया 80 ओम के बाद पॉइंट ए मुझे मिला, तो यहाँ पर भी मुझे पॉइंट ए मिलेगा, ठीक। अब सुनो, ए से निकला 25 ओम वाला वायर, ये इस तरीके से ए जंक्शन से निकला 25 ओम वाला, ये आया और यहाँ पे ये इस तरीके से डिवाइड हो गया, ठीक। अब देखिए जरा ध्यान से, इस पॉइंट का नाम मैंने पी रख दिया, कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक। यानी कि पॉइंट ए और पी के बीच में 25 ओम का रजिस्टर लगा हुआ है, ठीक। तो इस पॉइंट को मैंने पी बोल दिया, ठीक, इस पॉइंट को मैंने पी बोल दिया। अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा बच्चों, यहाँ से पी से दो ब्रांचेस निकली हुई हैं, 20 ओम की और 60 ओम की। लेकिन पता है खास बात यह है, खास बात यह है कि ये वाली वायर, ये वाली यहाँ जा रही है और ये वाली 60 ओम के साथ यहाँ, लेकिन पता है वो अलग-अलग पोजीशन पे आपको दिखाई पड़ा है नहीं, वो अलग-अलग पोजीशन, ना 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 ना, क्योंकि इस पॉइंट का और इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम है, कितना, जितना यहाँ का पोटेंशियल होगा, बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल का होगा, बैटरी या सेल जो भी। देखो इसका, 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 हर एक पॉइंट का यहाँ पे पोटेंशियल सेम है, क्योंकि कोई रजिस्टर नहीं आ रहा है ना भाई। तो ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ठीक है, थोड़ी देर के लिए इसको मैंने एम बोल दिया और इसको मैंने एन बोल दिया, तो एम और एन को एक में जोड़ दो यार, सोचो ये वायर है, इसको लाओ और ऐसे इसमें बाँध दो यहाँ पर, ठीक। यानी कि अब आपने क्या किया, या आप इसको बी और सी बोल सकते हो भाई, जो बोलना है आप बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये वाला पॉइंट बी है, सुन लो ध्यान से, मैंने ब्लैक कलर से लिखा, जो ब्लैक कलर का है वो हमारे काम का है। इसको अभी के लिए मैंने सी बोल दिया, लेकिन सी और बी एक ही पॉइंट है यार। इस वायर को लाके यहाँ टच करा दो, तुम्हें क्या दिक्कत है, इसको हटा दो बीसी को बीच से, वहाँ पे कोई पोटेंशियल ड्रॉप ही नहीं हो रहा है यार, यहाँ कोई रजिस्टर नहीं लगाया, क्या दिक्कत है बताओ। सी को लाके बी पे चिपकाओ, ठीक। तो देखना जरा कैसे करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा बच्चों, है ना। सर्किट को मैं रिड्यूस कर रहा हूं, ठीक, आपके सामने। तो यहां से एक वायर निकली 20 ओम की, ये ऐसे, ठीक ठीक, और ध्यान से सुनिएगा, और यहां से निकली 60 ओम की, ये ऐसे, ये वाला पॉइंट पी है ना, ठीक, ये वाला पॉइंट पी, तो यहाँ से ये निकली 20 ओम की, ठीक, और ये आके अगर मैं इसको ऐसे घुमा दूँ तो आप बुरा मत मानिएगा, और यहाँ से ये आई, ये ऐसे आके 60 ओम के साथ, ये इस तरीके से 60 ओम के साथ, ये ऐसे लाके ये एक ही, अब देखा ना, ये बी को और सी को लाके एक ही पॉइंट पे कनेक्ट कर दो भाई, और उसका नाम बी बोल दो, सी से मतलब नहीं है तुम्हें, ठीक, क्योंकि बी और सी एक ही पॉइंट है वो। ये पॉइंट हो गया बी, अब बताओ क्या दिक्कत है, ये पॉइंट हो गया बी, ठीक, और ये जो वायर आ रही लाके बी से कनेक्ट करवा दो, तो यहाँ से ये जो आ रही ऐसे बी से कनेक्ट करवा दो यार, क्या दिक्कत है बताओ। हम्म? अब इसके बाद ये वायर ऐसे करके आ रही और यहाँ 20 ओम लगा हुआ है, ठीक, तो ये वायर इस तरीके से आ रही है, ठीक, और यहाँ पर आपका यहाँ कहीं, ठीक है, यहाँ कहीं 20 ओम लगा हुआ है, ठीक, और इस तरीके से अब देखो ये वायर आ रही सी से कनेक्टेड है यार, ये सी से कनेक्ट करो चाहे बी से करो सेम है, क्योंकि सी बी सबका पोटेंशियल क्या है, सेम है, ठीक, तो ये इस तरीके से। तो पता है अब वो जो कंफ्यूजन वाला सर्किट आपको दिया हुआ था, वो जो कंफ्यूजन वाला सर्किट दिया था बी और सी को एक ही पॉइंट पे कर दिया, तो ये ऐसे आके मिल गई, और अब सर्किट आपको ऐसा दिखाई पड़ रहा है, बताओ मानते हो कि नहीं, ठीक, ये ऐसा दिखाई पड़ रहा है। अब ध्यान से जरा चेक करिएगा बच्चों, बहुत ध्यान से, मुझे थोड़ी जगह की जरूरत पड़ेगी तो मैं ना यहाँ पे कर दूँगा, आप देखिएगा। एक बात बताइए, मान लीजिए कि पीछे से भाई ये जो भी है, सुन लो, ये पूरा सिस्टम, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, ये पूरा सिस्टम, ये पूरा सिस्टम इतना, ये पूरा सिस्टम यानी कि जितने भी रजिस्टर लगे हुए हैं यहाँ पर, ठीक है, ये 20 था और ये वाला 60 था, ठीक, ये सब मिलके भाई बैटरी से या सेल से कुछ करंट ड्रॉन कर रहे होंगे, खींच रहे होंगे, तो मान लो वो टोटल करंट कितनी आई है, मान लो, मानने में क्या जा रहा है, ये सब मिलके यहाँ से टोटल करंट आई ड्रॉन कर रहे होंगे सेल से, ठीक, देख लेना आराम से, ठीक। अब सुनो, ये I current यहाँ पे आई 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 आई, अब सुनो, ये I current 80 ओम में से भी कितनी जाएगी I current, तो यहाँ से आई, ये I current है, यही टोटल करंट I, यहाँ पे इस जंक्शन पे करंट डिवाइड हो जाएगी, चेक कर लो, है ना। अब according to the question, according to the question 25 ohm में कितनी गई, 0.1 एम्पियर, समझिएगा जरा। और मैं कह रहा हूं कि टोटल करंट कितनी निकलती, आई, आई क्या आपकी टोटल करंट, आई क्या है आपकी टोटल करंट है ना ऑफ the circuit. तो यार आई में से कुछ करंट यहाँ चली गई, कितनी चली गई बताओ, 0.1 एम्पियर, ठीक, तो 0.1 एम्पियर यहाँ चली गई अगर, तो, तो ध्यान से सुनना, तो इस पॉइंट पे बची हुई करंट कितनी हो जाएगी, आई में से 0.1 माइनस कर दो तो यहाँ कितनी करंट जाएगी, आई माइनस 0.1 एम्पियर।
ठीक, समझ रहे हो? ये वाली ब्रांच में कितनी निकल, खुद चेक करो यार, पीछे से आई आ रही है, ये वाले जंक्शन पे डिवाइड हो जाएगी, इधर 0.1 दिया है वैल्यू, तो इधर बची हुई करंट जाएगी, तो टोटल करंट अगर आई थी तो आई में से क्या माइनस कर दें 0.1, क्योंकि आई में से 0.1 यहाँ चली गई ना, तो यहाँ कितनी जाएगी, I minus 0.1 ampere, correct, okay. और इन्होंने बोला है the current in 80 ohm resistor, यानी कि 80 ओम resistor से कितनी करंट जाएगी, यानी कि आपको आई टोटल निकालना है, ये आई टोटल आपको आई की वैल्यू निकालना है, ठीक। अच्छा, अब क्या करें, तो ध्यान से चेक करिए, एक काम करते हैं, सुनिए, सुनिएगा ध्यान से। अब इस, इस सर्किट को और रिड्यूस करेंगे, कैसे, बहुत ध्यान से चेक करना। हम क्या करेंगे, हम पॉइंट पी और पॉइंट बी के बीच का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लेंगे। ध्यान से सुनिएगा, ये 60 और 20 पैरेलल में है, बताओ कैसे, क्योंकि ऊपर से जो करंट आएगी, कुछ करंट ये वाली ब्रांच में जाएगी और कुछ करंट ये वाली ब्रांच में जाएगी, तो यार करंट डिवाइड हो जा रही है। अब वो कितनी कितनी हो जाती है उसको आप छोड़ो, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ से जो भी करंट आ रही थोड़ी इसमें से जाएगी और थोड़ी इसमें से जाएगी, करंट डिवाइड हो जाएगी। तो ये करंट डिवाइड हो रही इसलिए ये 20 और 60 किसमें है, पैरेलल में, ठीक। तो ध्यान देना जरा, अब ध्यान से सुनिएगा जरा, ठीक। ये दोनों किसमें है, पैरेलल में है, ठीक ठीक। मैं एरो लगा के लिख दूँ, these two are in parallel. कौन कौन से पैरेलल में बताओ, 20 और 60। तो एक बात बताओ, क्या आप एक नया सर्किट बना सकते हो फिर से? यस सर, जिसमें कि आप P और B के बीच में चेक कर लो ना, ये पॉइंट P और B के बीच में ही तो लगे, ये 20 और 60 जो कि पैरेलल में, तो P और B के बीच में इनका इक्विवेलेंट लिख लो। ध्यान सुनिएगा, 20 and 60 are in parallel, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, 20 ohm and 60 ohm are in parallel, are in parallel, ठीक। तो हम क्या करेंगे, हम इसका इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, चलिए, यानी कि equivalent resistance between P and B point, R P B का मतलब equivalent resistance between P and B. Soon low, P point और बी पॉइंट के बीच का हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे, यानी कि 20 और 60 को पैरेलल वाले स्टाइल से निकालेंगे। तो 20 और 60 अगर पैरेलल में है तो इनका इक्विवेलेंट वन हो तो आप डायरेक्ट निकाल लो, कैसे, R one into R two upon R one plus R two, यानी कि 20 into sixty upon twenty plus sixty. और जिन बच्चों को नहीं पता है ऐसे ना निकाल के आप ऐसे निकाल लो, कैसे, ध्यान से सुनो, पी और बी के बीच का आर इक्विवेलेंट आपने क्या माना है, उसको आपने आर पी बी बोल दिया, मान लो पी और बी के बीच का, तो one upon R equivalent is equal to one upon R one है ना, वन अपॉन आर वन और plus one upon R two. जिनको नहीं आता वो ऐसे करके कर लें, ठीक। तो अब आप बोलोगे सर एलसीएम इतना आएगा, ये वो, आपको जैसे करना है आप ऐसे कर लो, मना नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप निकालोगे तो one upon R equivalent between point P and B is equals to twenty और इसका एलसीएम आपका सिक्सटी आ जाएगा, यहाँ थ्री आ जाएगा, ये तो आप सॉल्व कर लोगे। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, one upon R equivalent between point P and B is equals to four by sixty, ठीक। तो फोर वन ज़ा और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका फिफ्टीन, ठीक। तो one upon R equivalent between point B and B is equals to one upon fifteen. Now taking reciprocal on the both side, तो R P B upon one is equals to fifteen upon one. तो आर पी बी के नीचे वन लिखो चाहे ना लिखो, उसका मतलब है नहीं। तो equivalent resistance between point P and B is equals to fifteen upon one, ठीक, ये आ गया। अब आपकी मर्जी नहीं तो आप ऐसे निकाल लो भाई डायरेक्ट, तो इसको ऐसे सॉल्व कर लेते, ट्वेंटी इंटू सिक्सटी अपॉन में ट्वेंटी प्लस सिक्सटी कितना होता है एट्टी, ये जीरो से जीरो गया और टू वन ज़ा और टू थ्री ज़ा, थ्री इंटू ट्वेंटी कितना आ गया सिक्सटी ओम। ओके, कुछ गलती हो रही क्या, R one into R two upon R one plus R two, कुछ गलती हो रही क्या मेरे से, चेक कर लो भाई। टू फोर, यस, यहाँ देखिए गलती हो रही है ना, कैलकुलेशन मिस्टेक मैं ही कर रहा हूँ। देखो ट्वेंटी इंटू सिक्सटी को ऐसे रहने दीजिए स्टूडेंट्स, और नीचे एट्टी हो जाएगा, ट्वेंटी प्लस सिक्सटी एट्टी होता है, ये जीरो से एट्टी होता है यार, बार बार कैलकुलेशन मिस्टेक हो रही है, ये एक जीरो से जीरो चला गया, ठीक। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए अब टू से कैंसिल कर दीजिए तो टू थ्री ज़ा और टू फोर ज़ा, ठीक, फिर टू टू ज़ा और टू टेन ज़ा, करेक्ट, फिर टेन इंटू थ्री थर्टी हो जाएगा और अपॉन में two, so two into fifteen thirty. तो यहाँ से भी बच्चों R equivalent between point P and B कितना आ गया, फिफ्टीन ओम आ गया, ठीक। जैसे ही ऐसा आ गया तो आप एक नया सर्किट बनाओगे, सुन लो ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनना। अब नया सर्किट मैं वहां बना रहा हूँ, फिर से मैं ऐसा ही सेल लगाऊंगा, अब मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बना रहा हूँ। देखो ये वी वोल्ट का मैंने सेल लगाया और यहाँ से आई टोटल निकल रही है, ठीक, फिर यहाँ क्या है एट्टी ओम, ठीक, ध्यान दीजिएगा बच्चों, ये वाले पॉइंट का नाम ए, ठीक, तो यहाँ पे मैंने इसका पॉइंट का नाम रखा ए, सही है। अब सुन लेना, फिर यहाँ लगा है ये वाला, कितना ओम का रेजिस्टेंस है तो मैंने लिखा ही नहीं, ये है ट्वेंटी फाइव ओम का, ये कितना है ट्वेंटी फाइव ओम का, तो ट्वेंटी फाइव ओम का यहाँ लिख दीजिए, ठीक। अब बहुत इंपॉर्टेंट सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट भाई, पी और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला ना तुमने, कितना आया, यहां मैं ब्लू कलर से डार्क में लिख रहा हूं, पी और बी के बीच में अभी भी निकाला कितना आया, R equivalent between point P and B fifteen ohm आया है ना। तो पी और बी के बीच में अब हम क्या लिखेंगे, इसका इक्विवेलेंट निकालेंगे, लिखेंगे R equivalent between point P and B is equals to fifteen ohm. तो यहां आप फिफ्टीन जैसे ही लगाओगे पी और पी और बी के बीच में, है ना, देखो समझना जरा, ये वाला पॉइंट पी था, ठीक, और यहां कहीं पॉइंट बी था, और पी और बी के बीच का अब जो इक्विवेलेंट आया उसको लिख दो, कितना आया बताओ, फिफ्टीन आया है, तो ये वाला हो जाएगा कितना, फिफ्टीन ओम, ठीक, और इसको लाके यहाँ पे ऐसे कनेक्ट कर दो, ठीक, और यहाँ से, यहाँ से ये वायर आई है 20 ओम की और ऐसे लाके यहाँ कनेक्ट कर देंगे, तो ये इस तरीके से, ठीक, इतना हो गया। अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ से जो करंट आ रही है कितनी, ये वाली, ये करंट जो आ रही है 0.1 एम्पियर की, वो 25 ओम यानी कि 25 ओम में जा रही थी, ये ऐसे करके कितनी, 0.1 एम्पियर। अब एक बात बताओ, ये 0.1 एम्पियर ही तो इसमें भी जाएगी 15 में यार। रास्ता अगर इस सर्किट में देखोगे तो ऊपर से जो आ रही है कहीं बीच में करंट तो उड़ नहीं जाएगी हवा में, ठीक है। पी और बी के बीच का इक्विवेलेंट कितना है 15, तो 15 ओम में से भी यही करंट जाएगी, क्या 0.1 एम्पियर। तो कहने का मतलब ये है कि 25 और 15 अब सीरीज में हो गए, ठीक है, क्योंकि दोनों में करंट क्या है, सेम है, ठीक। तो ये हो गए आपके किसमें, सीरीज में, ठीक। अच्छा, अब अगर ये सीरीज में है तो जरा ध्यान दीजिएगा बच्चों, अब इसके बाद थोड़ा इतना डाइजेस्ट कर लो, फिर मैं आपको बताता हूँ। पहले डाइजेस्ट कर लो इतना, अभी एक नया सर्किट बनाना पड़ेगा, ठीक, न्यू सर्किट बनाना पड़ेगा। अब यहाँ जगह की कमी है, यही दिक्कत है। अब इस सर्किट को मैं एक नई जगह बनाता हूँ, है ना, न्यू पेज पे, तब आपको अच्छा लगेगा। देखिए ये आपका वी है, ठीक, और यहाँ से, यहाँ से ये 80 ओम है, ठीक, फिर ये वाला पॉइंट ए है, और इसके बाद अब ध्यान देना जरा, ध्यान से सुन लो, ये आपका क्या था 25 ओम, फिर यहाँ आपका पॉइंट पी था, और फिर यहाँ क्या आ रहा था पी और बी के बीच में 15 ओम, ये बी है, और इसको लाके ऐसे कनेक्ट करोगे और यहाँ से, ठीक, लिख लेते हैं वैल्यूज। ये था आपका क्या 25 ओम, और ये क्या था आपका 15 ओम, और करंट कितनी आ रही थी 0.1 एम्पियर की, यहाँ 0.1 एम्पियर। और ध्यान से सुनो, यहाँ से I current निकाली थी तो यहाँ, और यहाँ से 0.1 यहाँ चली गई तो आई में से 0.1 माइनस करोगे, ठीक, तो ये वाली ब्रांच में ये जो करंट जा रही है, ये, ये बची वाली करंट कितनी है, I minus 0.1 ampere, ठीक। तो ये, और यहाँ रेजिस्टेंस कितना है चेक कर लो, यहाँ रेजिस्टेंस कितना है 20 ओम का, ठीक, तो यहाँ रेजिस्टेंस कितना है 20 ओम का, ठीक। अब, अब ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान सुनिएगा, एक बात बताइए, सुनिए, ये जो लगा हुआ है और इन दोनों का जो इक्विवेलेंट होगा, ये दोनों सीरीज में, क्योंकि करंट 0.1 और 0.1 हो जाएगी इसमें, इसमें भी 0.1 आ जाएगी, है ना। तो ये बताओ, ये दोनों पहले सीरीज में, अब सुन लो, अगर 25 and 15 are in series, 25 ohm and 15 ohm, Are in series, are in series, अब तो हो जाएगा सवाल, है ना, आर इन सीरीज, तो एक और इक्विवेलेंट सर्किट बना लो, कोई बात नहीं। 25 और 15 का इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा बताओ, तो R equivalent of 25 ohm and 15 ohm will be equals to, हाँ भाई दोनों सीरीज में डायरेक्टली ऐड कर दोगे, यानी कि 25 ओम और प्लस 15 ओम, बताओ कितना आ जाएगा, 40 ओम। तो अब ए और बी के बीच का रेजिस्टेंस आ गया एक तरीके से, this is the R equivalent between A and B, है ना। अब ए और बी के बीच का, इन दोनों की जगह आप कितना दिखाओगे, अब फिर से एक सर्किट बनाओ, तो ये हो गया आपका वी और ये 80 ओम, ठीक, और ये वाला पॉइंट ए और नीचे था पॉइंट बी, ठीक, ध्यान दीजिएगा, और ये वी वोल्ट और यहाँ से करंट I. अब ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कितना आ रहा है बताओ, 40 ओम। अब बताओ ऊपर से करंट कितनी आ रही थी, 0.1 एम्पियर, तो यार इसमें भी 0.1 एम्पियर जाएगी, ठीक, 0.1 एम्पियर, ठीक, और यहाँ से ये 20 ओम वाली ब्रांच ये इस तरीके से, ठीक, और पीछे से करंट टोटल आई आ रही थी, तो ये वाली ब्रांच में आई माइनस 0.1 एम्पियर, ठीक है। अब सुनना जरा ध्यान से सुनना, ये 20 और 40 कैसे हैं, पैरेलल में नहीं है, बताइए, ये 20 और 40 अब पैरेलल में नहीं है, बताइए, नहीं समझा, देखो जरा चेक कर लो भाई पीछे से, यहाँ से मान लो कोई करंट आ रही तो यार उसमें से कुछ इधर चली गई और कुछ इधर चली गई, तो ये 40 ओम में अलग करंट है, 20 में अलग करंट डिफरेंट है, तो दोनों पैरेलल में, इतना तो पहचान जाओगे। Here, here 20 ohm and 40 ohm, okay, here 40 ohm and 20 ohm are in parallel, are in parallel कैसे पहचाना, क्योंकि पैरेलल में करंट डिवाइड हो जाती है ना, इसमें अलग करंट जा रही है 0.1 और उसमें आई माइनस 0.1, तो दोनों में करंट डिफरेंट है, इसलिए दोनों पैरेलल में, और पैरेलल में अगर है तो पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस 40 ओम, सुन लेना, वी का मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, 40 ओम के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वही पोटेंशियल डिफरेंस किसके क्रॉस होगा, 20 ओम के क्रॉस, समझ रहे हो कि नहीं, क्योंकि पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, तो ये, ये वाला और ये वाला, ये दोनों आप पैरेलल में, तो इसके क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा V across 40 ohm is equal to V across 20 ohm. अब निकाल लीजिए और रख दीजिए, एक बार बताओ अलग से निकाल लो यहाँ पर, सुनो ध्यान से, अगर मैं आपसे पूछूँ कि V across 40 ओम कितना आएगा, V का मतलब फॉर्मूला कौन सा लगेगा, V is equal to I R लगाओगे, I into R, है ना। तो सुनो 40 ओम के अक्रॉस I इंटू आर लगाओगे तो I कितना आ रहा है, 0.1 एम्पियर, तो I की जगह रखा 0.1 एम्पियर इंटू आर, और आर कितना है 40, रेजिस्टेंस कितना है 40, ठीक, इसको सॉल्व कर लीजिए, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 4, है ना, चेक कर लेना, 4 आ जाएगा, 4 वोल्ट्स, ठीक।
और इसी तरीके से मैंने बोला वी अक्रॉस ट्वेंटी ओम, तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पे लगाओगे V equals to I R, तो आई की जगह ये करंट रखोगे भाई, सुनो ध्यान से, इस ट्वेंटी ओम में कितनी करंट जा रही है, ट्वेंटी ओम में कितनी जा रही है, आई माइनस जीरो पॉइंट वन ना, ठीक, तो आई की जगह ये और आर की जगह ट्वेंटी, ठीक, तो यहाँ से आ जाएगा आई की जगह I minus zero point one ampere, ये हो गया करंट ट्वेंटी ओम से जाने वाला करंट, और रेजिस्टेंस कितना है ट्वेंटी, सो इंटू ट्वेंटी, ये लीजिए। अब वैल्यू रख दीजिए V across forty ohm, forty ohm के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, निकाला अभी कितना आ रहा है फोर वोल्ट, तो इसकी वैल्यू होगी फोर इज इक्वल्स टू, और इसकी वैल्यू आई के टर्म्स में आ गई, और आई आपका टोटल करंट था वही निकालना है, वी अक्रॉस ट्वेंटी इतना है, कितना, इतना, इतना का मतलब I minus zero point one I into और आर की वैल्यू कितनी थी ट्वेंटी, ठीक। अब ये linear equation in one variable है, आई के लिए सॉल्व कर लीजिए, कैसे सॉल्व करोगे, क्या आ रहा है four is equals to I minus zero point one into twenty, ये ट्वेंटी आके इधर डिवाइड करेगा तो four upon twenty is equals to यहाँ बचेगा आई माइनस जीरो पॉइंट वन, ठीक। अब फोर वन ज़ा और फोर फाइव ज़ा होता है, यहाँ से one upon five is equals to I, अब ये ब्रैकेट हटा सकते हो आप, I minus zero point one, सही है। अब ध्यान दें वन अपॉन फाइव का मतलब कितना होता है, जीरो पॉइंट टू होता है मेरे ख्याल से, चेक कर लेना, चेक कर लो भाई, ये देखो वन डिवाइडेड बाय फाइव कितना होता है जीरो पॉइंट टू, ठीक। तो ये हो गया zero point two is equals to I minus zero point one और जीरो पॉइंट वन माइनस का इधर आ जाएगा तो जीरो पॉइंट टू और plus zero point one is equals to I, तो आई इज इक्वल्स टू कितना आ गया zero point two plus zero point one, zero point three ampere, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो ये चीज़ हो गई। तो इस तरीके से जो टोटल करंट थी है ना, ये आई की वैल्यू कितनी आ गई जीरो पॉइंट थ्री, और यही करंट तो किसमें से जा रही, एट्टी ओम से जा रही टोटल करंट, यही एट्टी ओम से जा रही, तो एट्टी ओम की करंट हमसे पूछी थी उन्होंने, ठीक। तो ये समझाने में मुझे इतना टाइम लगा है, कुछ नहीं, मैं तो दो मिनट में सॉल्व कर देता, लेकिन मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया, ठीक है। आप एक बार फिर से देखिए, इसको नहीं समझ में आया, यहाँ से टोटल करंट हो गई zero point three ampere. So the answer is optional में अगर दिया होगा तो आप टिक लगा दीजिएगा किस पे, जीरो पॉइंट थ्री एम्पियर पे दिया है क्या, option C is the correct option. एक बार फिर से देखिए अगर नहीं समझ में आया तो।